Hello students, Fire and Ice पर एमसीक्यू का ये सेकंड ट्यूटोरियल है और फर्स्ट ट्यूटोरियल में हमने सीबीएसई का जो ऑफिशियल क्वेश्चन बैंक था और सैम्पल पेपर में जो क्वेश्चन पूछे गए थे इस पोएम से रिलेटेड उन्हें हमने डिस्कस किया था। इस पोएम में हम कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस लेंगे और अब तक तो आपने जो पोएम ट्यूटोरियल मैंने बनाया हुआ है वो आपने देख लिया होगा और पोएम आपको ठीक से समझ में भी आ गई होगी और समझ गए होंगे किस प्रकार से। पिछली बार भी मैंने ट्यूटोरियल में थोड़ा सा हिंट दिया था कि पोएम जो है वो ईजी भी है, डिफ़िकल्ट भी है, जैसा आप समझना चाहें कि जो फेरी डिज़ायर्स हैं वो फायर रिप्रेजेंट करती है और जो हमारी कोल्डनेस ऑफ हार्ट है और जो हमारा इनडिफरेंस है वो आइस रिप्रेजेंट करती है ना। इसके एग्जांपल्स भी ढूंढने के लिए मैं परेशान नहीं होना पड़ता। जैसे न्यूज़पेपर आप उठा लीजिए, आप जैसे आइस है ना, जो हैट्रेट को, इनटॉलरेंस को, इन सबको रिप्रेजेंट करती है, इनडिफरेंस को, कि हम आँख मूंद लेते हैं, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे टेररिज्म है, टेररिस्ट कितनी आसानी से किसी को भी मार देते हैं, अरे वो सोचते नहीं कि सामने वाले मतलब इनोसेंट पीपल को मार देते हैं। ये हो गया आपका हैट्रेट, इनटॉलरेंस, इनसेंसिटिव इनसेंसिटिवनेस, कि किस प्रकार से उन्हें बिल्कुल भी दर्द नहीं होता। हुँ? दूसरी तरफ हमारे फेरी डिजायर्स हैं, उनके चक्कर में हम लोग दुनिया भर में एक्सप्लॉइटेड कर रहे हैं नेचुरल रिसोर्सेज को, और ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज, कितना कितना नेचर को हमने ख़राब किया हुआ है। We are playing with the nature. तो सब कुछ समझिए तो बहुत कुछ चीज़ें समझ में आती हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स मैंने दिए और ये पोएम है जो आप देख रहे हैं। इस पोएम मुझसे कहा गया था कि सर थोड़ा मीनिंग भी बता दिया करिए, तो वैसे तो वो ट्यूटोरियल का हिस्सा है जो इस पोएम पर बने हुए हैं, लेकिन मैंने इसमें सोचा कि लाओ आपको स्क्रीन पर मैं दिखाई देता हूँ और ये मैंने वेबसाइट पर भी पोस्ट किया हुआ है, वहाँ आप देख सकते हैं। तो चलिए फिर we enter in the tutorial. ये पोएम है जो Robert Frost ने लिखी है, क्योंकि क्वेश्चन तो कुछ भी पूछा जा सकता है, पोएम का नाम पूछा जा सकता है, Robert Frost इसके राइटर पूछे जा सकते हैं, है ना। पोएम फर्स्ट पर्सन में लिखी गई, सेकंड पर्सन में लिखी गई है, तो देखिए आई यहाँ पर है तो फर्स्ट पर्सन में Robert Frost खुद लिख रहे हैं और बता रहे हैं पोएम में जो वो कहना चाहते हैं। और ये रहे मीनिंग्स जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने आपके लिए बनाया है। और सबसे पहले क्वेश्चन मैं आपको बुक का लेना चाहूँगा, ठीक है। ये क्वेश्चन है, मैंने इसे इसलिए जानबूझ के यहाँ पर रखा है कि इससे आपको ये पता चल जाए कि कितनी जो सिर्फ कहने के लिए फायर रिप्रेजेंट्स डिज़ायर, लेकिन उसमें कितने एट्रीब्यूट्स हम लगा सकते हैं, है ना। उसी प्रकार से आइस रिप्रेजेंट्स हेट्रेड, लेकिन उससे रिलेटेड बहुत से जो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं वर्ड्स। तो इनकी ग्रुपिंग करनी है, हम्म इनकी ग्रुपिंग मैंने अपने ढंग से की है और ये इस प्रकार से है। देखिए ये है, हम्म फायर में आइस में। हो सकता है कि आप कुछ और सोच रहे हो, जैसे मान लीजिए यहाँ पे क्रुएल्टी है तो क्रुएल्टी हम यहाँ पे रख सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि क्रुएल्टी दोनों जगह होनी चाहिए, है ना। लेकिन जैसे इनटॉलरेंस है, रिजिडिटी है, कोल्डनेस है, इंडिफरेंस है, इनसेंसिटिविटी है, थोड़ा सा जीभ लड़खड़ा गई, तो ये सब कहीं ना कहीं हमारे आइस के रिप्रेजेंटेशन या हेट्रेड्स और उससे रिलेटेड रिप्रेजेंटेशन में आएंगे। हम्म, और ये तो हमारी fairy the fire of desire से रिलेटेड है, तो इनको थोड़ा स्टडी करके रखिए। और भी वर्ड्स इसमें हम जोड़ सकते हैं, ऐसी बात नहीं कि सिर्फ इतने से ही काम चलने वाला है। तो आगे बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन जो है वो पोएम मैंने बगल में रख दी है। पहला क्वेश्चन हम यहाँ से लेते हैं, according to the poet fire stands for. देखिए फायर किसके लिए है और आइस किसके लिए है ये आपको पता होना चाहिए। हालांकि यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए हैं इससे डिफरेंट ऑप्शंस देकर भी आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि फायर डिजायर को रिप्रेजेंट करती है, उसी में पैशंस भी आते हैं, उसमें जेलसी भी आती है, तो ऑल ऑफ the above इसका आंसर हो जाएगा। What does ice symbolize in the poem, तो जैसे फायर हो गया तो आइस का भी पता होना चाहिए। तो आइस जो है ना, जैसे अब पिछली बार तो मैंने काफ़ी कुछ समझा दिया था, वैसे तो ट्यूटोरियल काफ़ी लंबा हो जाएगा कि आइस हमारी सुन्नता को, हमारी नमनेस को, हमारे नॉन रिएक्टिवनेस को दिखाती है कि जो हो रहा है हम पे उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो उसमें इनडिफरेंस भी आएगा, काइंडनेस तो आएगी नहीं, सिंपैथी आएगी नहीं, पैशन आएगा नहीं। तो इसका मतलब इसका आंसर ये है, मतलब वी आर इनडिफरेंट, हम उदासीन हैं और we are not reacting to whatever is happening around us, या हम किसी को परेशान कर रहे हैं तो हमें बिल्कुल भी तकलीफ़ नहीं हो रही है, हम उसको आसानी से परेशान कर सकते हैं। ये चीज़ हेट्रेड में होती है। हम्म, तो तीसरा क्वेश्चन है what does it refer to in the poem. तो इसमें इट पूछा गया किसके लिए आया, तो ये एक जगह आया है। हालांकि हो सकता है आपको लाइंस दी जाए, मतलब यहाँ तो मैंने पूरी पोएम दे दी है कि दो तीन लाइन दी जाए फिर उनसे क्वेश्चन पूछा जाए। तो इट आया यहाँ पर, हम्म, कहाँ गया, ये रहा इट, है ना। तो इट आया है यहाँ पर वर्ल्ड के लिए, ध्यान रखिएगा आप, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है कि वर्ल्ड यहाँ पे जिक्र किया गया है, तो आपको बिल्कुल भी भटकना नहीं है, चुपचाप वर्ल्ड का निशान लगा देना है कि अगर इसे दो बार ख़त्म होना हो, किसे, संसार को, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पे, what does the poet hold with, why does the poet hold with those who favour fire. तो इसमें साफ साफ पोएट कहता है कि आ, दुनिया कहती है कि वर्ल्ड दो प्रकार से ख़त्म हो सकता है, हम्म, या तो फायर में या आइस में, लेकिन वो कहता है कि I hold with those who favour fire, मैं उन लोगों के साथ हूँ जो ये ओपिनियन रखते हैं कि फायर से दुनिया खत्म होगी। क्यों? क्योंकि उसने डिज़ायर किया को टेस्ट किया हुआ है, उसे खुद मालूम है कि डिज़ायर उसके इफेक्ट्स क्या होते हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि वाई सो, तो desires unbridled consume relationships. Unbridled bridled का मतलब ये है कि जिन पर कोई कंट्रोल ही ना हो, बेलगाम घोड़ा जैसे, है ना, चाहे जहाँ दौड़े। तो हमारी इच्छाएं अगर हमारे कंट्रोल में नहीं होंगी तो इससे रिलेशनशिप्स पर असर पड़ता है, रिलेशनशिप्स कंज्यूम हो जाते हैं, मतलब ख़त्म होने लगते हैं। तो ये तो बिल्कुल सही है भाई। Poet himself has tasted of desire, बिल्कुल इसमें लिखा गया है तो ये भी सही है। बोथ ए एंड बी, तो मुझे तो ये लगता है यही आंसर होना चाहिए, नन ऑफ the above तो कोई चांस ही नहीं है। तो जल्दी जल्दी मैं बता रहा हूँ इनको, वैसे आप खुद ही आंसर इनके निकाल लिया करिए मेरे बताने से पहले। अगला ग्रुप ऑफ जो सेंटेंस क्वेश्चन है वो ये है।
हम यहाँ शुरुआत करते हैं find the word from the passage which means the same as endless greed and passion. तो मैंने डिफरेंट बुक से भी कलेक्शंस बनाए हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि find the word from the passage which means the same as endless greed and and passion. तो सीधी सी बात है ना, डिज़ायर, क्योंकि डिज़ायर के ग्रुप में तो आएगा। आप ग्रुपिंग बना के रखिए कि डिज़ायर में कौन कौन सी आ सकती हैं और हैट्रेड में कौन कौन सी आ सकती हैं, ठीक है। जैसे हेट है तो हेट जो है वो एंडलेस ग्रीड से रिलेटेड नहीं है, ये इनडिफरेंस से, इनसेंसिटिवनेस से रिलेटेड है। The poet compares fire and ice, तो Fire and Ice को कंपेयर किया गया है, उनका मेटाफोरिकल रिप्रेजेंटेशन है। तो उसमें आएगा कि क्या ह्यूमन डिजायर से या ह्यूमन हैट्रेड से। तो देखिए फायर का तो ह्यूमन डिजायर से हो गया, आइस का हैट्रेड से हो गया, इसका मतलब ए एंड बी दोनों। Okay, what is the antonym of the word perish. देखिए इसमें आप जो है ना सफाइस और पेरिस है ना, ये सब कुछ पता करके रखिए कि सब पेरिश का मीनिंग क्या होता है, उसका एंटोनिम क्या हो सकता है, सफाइस उसका एंटोनिम क्या हो सकता है, डिज़ायर वर्ड यूज हुआ है तो डिज़ायर का एंटोनिम क्या हो सकता है। हम्म, जैसे डिज़ायर है तो इसका अगर हम ढूंढें अपोजिट तो अनवांटेड हो सकता है, है ना, लैकिंग हो सकता है, इस तरह से। पेरिश का मतलब होता है ख़त्म होना, है ना, नष्ट हो जाना, डाई, तो इसका अपोजिट क्या हो सकता है, सर्वाइव हो सकता है। हम्म, सफाइस का मतलब एडिक्वेट, सफिशिएंट, तो इसका मीनिंग, इसका अपोजिट अगर आपसे पूछा जाए तो क्या हो सकता है, तो इनएडिक्वेट, इनसफिशिएंट, not enough, ऐसे दिमाग लगाइए। तो पेरिस का एंटोनिम क्या हो सकता है, देखिए डाई इसका तो सिनोनिम होता है, मतलब मरना, तो निश्चित है कि इसका एंटोनिम होगा टू सर्वाइव, डाई का अपोजिट सर्वाइव, ठीक है। एंटोनिम पूछा गया है, सिनोनिम नहीं पूछा गया। Why does the poet think that the world will end in ice. तो पिछली बार मैंने पूछा था आपसे फायर, और अब की बार क्यों आ, ये पोएट सोचता है कि दुनिया आइस से भी ख़त्म हो सकती है, ठीक है। तो ice will glow colder, no, क्योंकि इसमें सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन किया गया, यहाँ पे बर्फ़ वाली बर्फ़ लिटरल मीनिंग नहीं लिया गया, ना ही यहाँ पर फायर का लिटरल मीनिंग लिया गया, ठीक है। ये ह्यूमन इमोशंस को लेकर पोएम लिखी गई है कि किस प्रकार से ह्यूमन इमोशंस ह्यूमंस के रिलेशनशिप को ही कंज्यूम करते हैं। जैसे यहाँ पर, खैर वो हम पोएटिक डिवाइस में लेंगे। एक्सेसिव डिजायर्स आर डिस्ट्रक्टिव, हाँ ये बात तो है। Sun will grow hotter and burst, एक दिन सूर्य <laughs> फट पड़ेगा, तो इनको सबको हटाना है आपको। People will have become, people have become cold and insensitive, बिल्कुल ये तो सही है। तो इसमें से आइस का पूछा गया है तो आइस में तो यही वाला सही है, ठीक है, क्योंकि एक्सेसिव डिजायर्स जो है ना वो फायर वाले में चला जाएगा, तो सिर्फ आइस से पूछा गया है तो ये वाला आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है, दिस आंसर कि लोग जो है वो कोल्ड और इनसेंसिटिव है, मतलब दुनिया में बगल के पड़ोस में क्या हो रहा है उसके प्रति हम we are indifferent, we are not affected. तो not affected means this insensitiveness, coldness, आपके अंदर सिंपैथी अपैथी नाम की चीज़ नहीं है।
तो उसके बाद अगला सेट ऑफ क्वेश्चन ये है कि Fire and Ice symbolise. तो Fire and Ice एक रिलेटेड क्वेश्चन में ले चुका हूँ ऑलरेडी कि किसको सिम्बोलाइज करते हैं। Hot and cold weather, no. Self destructive human emotions, yes, ये भी दोनों है, Fire and Ice. तो फायर से डिज़ायर एंड इससे हैट्रेड। तो इनको ये सेल्फ डिस्ट्रक्टिव है, अगर इनको इनको एक्सट्रीम में यूज़ किया जाए तो सेल्फ डिस्ट्रक्टिव। खैर हैट्रेड तो बिल्कुल होनी नहीं चाहिए, एक्सट्रीम इसकी हो सकती है। Difference between good and bad ऐसा कुछ नहीं है। मॉडरेशन इन बिहेवियर, ये इस ice, fire and ice symbolize moderation in behaviour को नहीं कहते, यहाँ पर ये एक्सट्रीम इमोशनल बिहेवियर की तरफ लेके जाते हैं। इसके बाद the poet favours the world will end with, तो ये बहुत ही आसान है क्योंकि पोएट कहता है कि दुनिया कैसे ख़त्म होगी, आइस या फायर से। अब मैं किससे एग्री करता हूँ, फायर से। What is the underlying theme of the poem, poem की थीम क्या है? तो थीम तो आप समझ चुके होंगे कि the destructive potential of extreme emotions of human beings, जिसमें फेरी डिजायर्स हैं and insensitive coldness of heart है। हम्म। तो about goodness and virtues in the world, क्या पोएम दुनिया में अच्छाइयों की बात करती है? ऐसा कुछ नहीं है। Revolves around the peace and war in the world, तो क्या ये दुनिया में पीस एंड वॉर की बात करती है? ऐसा भी नहीं है। Human emotions are destructive enough to end the world, बिल्कुल ह्यूमन इमोशंस में इतनी ताकत है कि वो दुनिया को ख़त्म कर सकते हैं। दुनिया को ख़त्म करने का मतलब मालूम है, जो ह्यूमन रिलेशनशिप्स हैं आपस में और जो सिविलाइजेशन, क्योंकि ह्यूमन रिलेशनशिप से सिविलाइजेशन बनती है, तो मानव मानव को ख़त्म करने में तुला हुआ है। And when you read newspapers and watch televisions you find them कि किस प्रकार का डिस्ट्रक्शन ह्यूमन ह्यूमन को ही लेके कर रहा है। Fire and ice has potential to end the world, ऐसा कोई बात इसके अंदर नहीं की गई है। इसके अंदर जो सिंबॉलिक जो बातें कही गई हैं, थीम वो ये है। What is similar between fire and ice, fire and ice में क्या सिमिलर है? हाँ, ये कॉमन चीज़ क्या है दोनों के बीच में? देखिए वैसे तो देखा जाए तो कॉमन चीज़ है कि वो डिस्ट्रक्शन ही है, लेकिन देखते हैं they both are very powerful, तो they both are equally important for survival, best हमें चुनना है। They both can end the world, yes, all of the above. तो मुझे लगता है कि इसमें fire and ice they both can end the world, ये इसी में हमारा सारा काम चल जाना है, ठीक है। बाकी सब थोड़ा सा एब्स्ट्रैक्ट है, लेकिन ये एकदम सही है पोएम जो कहती है उसमें। What does Robert Frost confess in the poem? Confess का मतलब ये है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट इसमें एक अपनी बात कहते हैं कि हाँ, I accept this thing with me. तो वैसे तो आप ढूंढ सकते हैं कि सर वो कहता है कि फायर से एग्री करते हैं, ये है वह, लेकिन एक कन्फेशन उनका ये है कि he knows enough of it. क्या वो पोएम में ये कहते हैं कि वो he knows enough of it, क्या वो हेट्रेड को भी ठीक ढंग से जानते हैं, मतलब ही हैज़ एक्सपीरियंस्ड और he has himself tested desire, और डिज़ायर को उन्होंने खुद टेस्ट किया है, मतलब he has undergone the impacts of the desire. तो देखिए ह्यूमन बींग्स हैं तो डिज़ायर तो होती ही होती है। तो आपको बताना है कि ओनली बी क्या ये सही है या ए और बी दोनों सही है, ठीक है। अगर आप पोएम को ठीक से देखें, देखिए मैं लेके चलता हूँ पोएम पर, यहाँ इन्होंने ये कहा है कि I think I know enough of hate, देखिए, और यहाँ पे लिखा है आई हैव टेस्टेड डिजायर, तो दो कन्फेशंस इनके हैं, तो हम दोनों को मानेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा both A and B. What does the message in the poem, ये थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, व्हाट इज़ द मैसेज, इसे मैं सही कर दूंगा। तो पोएम में मैसेज क्या है? We should not be greedy, ये मैसेज तो है, हमें लालची नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब जैसे अब लालच का मतलब ये है कि हम कहीं ना कहीं दूसरे के हक को मारने की कोशिश करते हैं, और लालच बुरी बला है, अब वो डिज़ायर का हिस्सा है। Moderation in behaviour to sustain relationships, यानी हमें अपने बिहेवियर में मॉडरेट होना चाहिए, बैलेंस्ड एटीट्यूड लेके चलना चाहिए, दूसरे के भी कदर करना चाहिए। तो ये तो अपील हो सकती है, है ना, मैसेज भी हो सकता है। Restrain desire and tolerance towards other, यानी कि हमें अपने डिज़ायर्स पे कंट्रोल रखना चाहिए और दूसरे के प्रति हमें टॉलरेंस होना चाहिए, मतलब दूसरे को भी महत्व देना चाहिए, रिस्पेक्ट देना चाहिए उसकी बातों को। तो ये तीनों मुझे सही लग रहे हैं, तो इसके लिए हम ऑल ऑफ the above कर सकते हैं। इसके बाद दो क्वेश्चन और हैं, तीन question. The sublime subject in the poem Fire and Ice, ये मैं कहीं देखा था मैंने किसी बुक में, तो मैंने कहा लाओ इसको बनाया जाए। सबलाइम का मतलब यहाँ पे जो मीनिंग निकल रहा है वो ये है कि ह्यूमन बिहेवियर की जो एक्सट्रीम्स हैं उनकी कहीं ना कहीं बात की गई है, तो वो है लव एंड हेट्रेड। क्योंकि लव, क्योंकि we desire, what we desire we love that, we love our desires, तो उसके एक्सट्रीम्स जो होते हैं वो नुकसानदायक हैं। एंड हेट्रेड, और हेट्रेड तो वैसे भी नुकसानदायक है। इट, ये हमें इंटॉलरेंट बना देती है, है ना, ये हमें क्रूएल बना देती है, ये हमें इनसेंसिटिव बना देती है, हम किसी को भी नुकसान पहुंचाते हो हमें तकलीफ नहीं होती, हमें हार्ड हार्टेड, जिसे कोल्ड हार्टेड आप कह सकते हैं, दैट इज़ लिबर्टी की बात डिस्ट्रक्शन, तो ऐसा कुछ नहीं आंसर है। How can we prevent fire and ice from ending the world, मान लीजिए ऐसा कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भाई इसमें जो मैसेज है तो वो डिस्ट्रक्शन का है, और destruction due to the human behaviours based on their emotions, है ना, तो अब कैसे बचाया जा सकता है? तो we should not play with nature, क्या हमें नेचर से खिलवाड़ नहीं करना चाहिए क्योंकि आइस और फायर की बात हुई है। तो देखिए ये बातें उसके अंदर नहीं की गई हैं, उनका लिटरल मीनिंग नहीं लिया गया है। We should control global warming, क्या हमें ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करना चाहिए? We should refrain from excessive use of fire and ice, क्या हमें फायर एंड आइस के एक्सेसिव यूज से बचना चाहिए <laughs> अगर दुनिया को बचाना है तो? We must restrain our desires, हमें अपने डिज़ायर पे कंट्रोल करना चाहिए, हमें टॉलरेंट होना चाहिए, हमें सिंपैथेटिक होना चाहिए दूसरे लोगों के प्रति। जी हाँ, अगर हम ऐसा करते हैं तो निश्चित है कि हम रिलेशनशिप्स को, सिविलाइजेशंस को और मैन मैन को कहीं ना कहीं बचाने में कामयाब रहेगा। रिलेशंस बचेंगे, दुनिया सेफ होगी, पीस होगी। Is there any paradox? Paradox का मतलब होता है कि आपस में दोनों एक दूसरे की विपरीत बातें, कि हम कह तो रहे हैं ये भी और कह तो रहे हैं ये भी, और दोनों आपस में टकरा जाए, है ना। तो विरोधाभास जिसे हिंदी में कहते हैं हम, कि हमारी अपनी दो ही दोनों ही बातों में विरोधाभास है, ठीक है, कि मुझे स्वीट्स बहुत अच्छी लगती हैं और रसगुल्ला, बर्फ़ी, जलेबी मैं खाता नहीं हूँ, तो हो गया कॉन्ट्राडिक्टरी अप्रोच। यस, तो पैराडॉक्स है। पहला है कि पैराडॉक्स है क्योंकि आ, कोई भी चीज़ जो है वो दो बार जी और मर नहीं सकती, मतलब वो जन्म ले रही है तो एक बार तो मरेगी एक बार, तो ये दोनों चीज़ें कैसे हो सकती हैं एक साथ दोनों, क्योंकि इसमें कहा गया है कि पेरिश ट्वाइस, दुनिया अगर दो बार ख़त्म होनी हो तो एक पैराडॉक्स यहाँ पे है। Yes, as the desires never end, यह पैराडॉक्स इसलिए है क्योंकि डिज़ायर्स कभी ख़त्म नहीं होती, तो यहाँ पर ख़त्म करने की कैसे बात कही गई है। कोई पैराडॉक्स नहीं है क्योंकि डेथ इनेविटेबल है, वो आके रहेगी, इसमें पैराडॉक्स की कोई बात ही नहीं है। Both A and B are true, यानी A and B are true. तो देखिए इसमें पैराडॉक्स है, वो पैराडॉक्स है ए कि हाँ, कि how can the world die twice, no. तो ये क्वेश्चंस थे। इसके अलावा भी कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, आप उसके लिए तैयार रहिए। बस बहुत आसानी से आप इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। बस आपको ये पता होना चाहिए कि पोएम में फायर को रिप्रेजेंट करने वाले कितने कितने वर्ड्स हम यूज़ कर सकते हैं और आइस को रिप्रेजेंट करने वाले कितने कितने वर्ड्स हम यूज़ कर सकते हैं। फिर आप कोई भी आंसर दे पाएंगे। बस इतना ध्यान रखिएगा कि लिटरल मीनिंग की तरफ नहीं जाना है, उसके सिंबॉलिक मीनिंग की तरफ आपको जाना है। तो I end this tutorial here, bye bye.